खून बनाने की मसीन है ये बीज चार दिन पानी में उबाल कर पी लो इतना खून बनेगा कि डोनेट कर दोगे नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वडियो में हम आपको कुछ ऐसे चमतकारी बीजों के बारे में बताएंगे जो खून बनाने की मसीन का काम करते हैं और आ ना सरब आपके सरीर की खून की कमी का इलाज करेगा बलकि आपके पूरे सरीर के खून को साप करने का काम करेगा खून को पतला करने का काम करेगा जिससे कि आपके पूरे सरीर में blood circulation proper होगा और दोस्तों वैसे भी मैं आपको बता दू कि हमारे सरीर में जो भी बीमारी होती है उसका कही न कही रीजन खून की गंदगी या खून की कमी होता है हमारे स्रीर में blood circulation proper नहीं होता उसके कान हमें बीमारियां होती है खून में गंदगी हो जाती है उसके कान हमारे स्रीर में बीमारियां लग जाती है यदि हमारे स्रीर में खून की कमी हो जाती है तो उससे भी हमारा सरी बीमारियों का घर बन जाता है अब बात करते हैं कि वो कौन-कौन सी बीमारिय है जो इसके काण पैदा होती है दोस्तो, सबसे पहले खून की गंदगी के काण यदि आपके खून में गंदगी है तो दोस्तो आपके चेहरे पर glow नहीं आएगा आपका चेहरा 20 साल की उमर में भी ऐसा दिखाई देगा जैसे कि आपके चेहरा यानि कि आप 70 साल के वेखती हूं यानि 20 की उमर में आप 70 के दिखाई देंगे इस खून की गंदगी की इस खून की गंदगी के काण आपको कोलोस्टोल की समस्या लग जाएगी हार्ट ब्लोकेज लग जाएगी और इस हार्ट इटक के आने का डर बना रहेगा इसके इलावा भी दोस्तो और भी बहुत सारी बीमारिया है जो इन तीनों के काण ही हमारे सरीर में पैदा होती है यानि 1500 त्रहें के रोगों का काण बनती है ये खून की कमी खून की गंदली और बलड सरुकलेशन प्रोपर ना होना लेकिन दोस्तो आज जो बीज हम आपके लिए लेकर रहे हैं वो आपकी इस समस्या का बिलकुल जड़ से समधान करतेंगे और दोस्तो ना सिर्प आपकी इस समस्या का समधान करेंगे इसके इलावा भी आपके सरीर को बहुत त्रहें के रोगों से बचाने का काम करेंगे दोस्तो आपके सरीर की इम्मून पावर रोगों से लड़ने की सकती को बढ़ाने का काम करेंगे और दोस्तो यह बात तो आप जानते ही हैं कि यदि आपके स्रीर की इम्मून पावर रोगों से लड़ने की सक्ति हाई होगी तब आप बहुत त्रहें की बीमारियों से बचे रहेंगे दोस्तो आपको पेट की रोगों से बचाएंगे आपके पाचनतंतर को मजबूत करने का काम करेंगी जिससे कि आपको पेट का कोई भी रोग नहीं लगेगा इतना चमतकारी है इस नुस्टखे का सेवन तो चलिए आपको बताते हैं दोस्तो आज की स्वरी की जो मुक्खे समगरी है वो है दोस्तो जीरा कूमिन सील दोस्तों जीरे के फाइदे आपने बहुत बार सुनोंगी दोस्तों हर घर की रिसोई में जीरा मिल जाता है ये एक मसाला है और हम इसका मसाले की रूम में ही परियोग करते हैं लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दो कि ये सिर्फ मसाला नहीं है बलकि ये आपके सरीर के लिए एक ओस्ती की तरहें काम करता है आपके सरीर की खून की कमे का इलाज करता है खून की गंदगी को दूर करता है हार्ट ब्लोकेज को खोलने का काम करता है ब्लड सर्कुलेशन को प्रॉपर बना कर रखता है जिससे कि आपको heart blockage की समस्या नहीं होती आपको इन पेट के रोगों से बचाक रखता है तो चलिए आपको बताते हैं कि आपने इस जीरे का परियोग करना कैसे है दोस्तों आपने क्या करना है एक छोटा चमच जीरे लेकर रात भर के लिए एक गिलास पानी में उसको भीगव कर रखते हैं जैसे कि ये हमने रखा हुआ है अब आपने सुबह जब आप उठें तो इन जीरे को सहीध इस पानी को उबाल ले जैसे कि ये हम उबाल रहे हैं अब आप इसको आग सी नेच उतार ले आपको पूरा सरेर बिलकुल निरोगी बन जाएगा आपके सरेर की इम्म्यून पावर बढ़ जाएगी दोस्तो आपके सरीर में खून बनाने की मसीन लग जाएगी खून की कमे का इलाज हो जाएगा आपके सरीर का खून पतला हो जाएगा आपके सरीर का खून साफ हो जाएगा और आप अपने सरीर को बिलकुल निरोकी बना देंगे बहुत त्रहें की बीमारियों से बचे रहेंगे तो दोस्तों देर किसे बात की है आप भी इस नुस्खे को आज से ही प्रयोग करना सुरू करतीजी दोस्तों इसके साथ मैं आपको बताना चाहूँगा जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजे ताकि आपको हमारी सबी आने वाले वीडियो की नोटिफकेशन आते रहें धन्यवाद दोस्तों